हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे हीटूब चैनल पर तो गाईस आज की सुटों में हम आपको उताने वाले हैं कि रेडमी मोबाइल में वाटसप कीबोर्ड पर फोटो कैसे लगाएं किसी का भी फोटो लगा सकते हैं तो गाईस अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो डियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना है जैसे सेटिंग में जाएंगे अब आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर एक सेटिंग होजना है अगर यहाँ पर आपको प्रॉलम आ रही है यह वाला उप्सन नहीं मिल ला है तो देखे कोई बात नहीं आप सेटिंग में आएंगे और सर्च बार में किलिक करके लिखेंगे कीबोर्ड तो यहाँ पर आजाएगा कीबोर्ड एंड इन्पूट मेथड आप चेक कर लेना आपको इस वाले उप्सन पर किलिक कर देना है तो जैसे किलिक करेंगे इस उप्सन पर यहाँ पर जीबोर्ड का एक उप्सन मिल जाएगा जीबोर्ड पर किलिक कर देना है तो चले जी बोट पर क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद यहाँ पर थीम का एक option मिल जाएगा थीम यहाँ पर अब देख सकते हैं तो थीम पर आपको क्लिक कर देना है जैसे थीम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर माई थीम का एक option मिलेगा इस my theme बाले option पे आपको click कर देना है तो गाइस चलिए हम my theme पे click करते हैं तो जैसे click करेंगे यहाँ पर आप आजाएंगे अब आपको photos पे click कर देना है click करने के बाद आप जहाँ पर भी photo रखें इस पे click करना है और यहाँ से देखिए photo choose कर लेना है फिर आपको नीचे next पे click करना है फिर आपको नीचे done पे click कर देना중 यहाँ पर अब brightness दे सकते हैं Adjust brightness gives photo का आप बढ़ा गाटा सकते हैं काफी अच्छा है फिर जैसे done कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर आपको apply पे click करना है apply पर देखिए हमने click कर दिया अब हम आते हैं back home screen पर और अब हम keyboard को open करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं photo लग चुका है आप चाहें तो अपना photo भी यहाँ पर लगा सकते हैं और guys देखिए हम आपको दूसरा तरीका बता देते हैं कैसे photo लगा सकते हैं तो कहीं पर भी आपको keyboard को open करना है कहीं पर भी यहाँ पर देखिए मैंने WhatsApp में open किया है तो यहाँ पर T के उपर एक setting का option है इस setting वाले option पर आपको click करना है अगर यह दिखिए इस परकार रहेगा तो यहाँ पर जो छोटा से तीर बना हुआ है Q के उपर आपको इस पर click करना है तो यहाँ पर setting आजाएगा इस setting पर click करना है फिर आप वहीं पर डारेक्ट आजाएंगे आप theme पर click करके फिर यहाँ पर ते आप my theme पर click करके यहाँ से photo दूसरा भी लगा सकते हैं काफी आसान है इस दूसरे तरीके से भी लगा सकते हैं यह देखे गाइस दूसरा लग चुका है तो गाइस आज की वडूम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू